SSC CHSL 2022 का फॉर्म मोबाइल से कैसे फिल करेंगे, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूं। आपको रजिस्ट्रेशन का भी प्रोसेस बताऊंगा, काफ़ी लोग का प्रॉब्लम आ रहा है रजिस्ट्रेशन करने में, तो उसको भी जानकारी हम बताएंगे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है और फॉर्म फिलअप सबमिट कैसे करना है, फाइनल प्रिंट आउट निकालने तक का आपको पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताएंगे। SSC CHSL 2022 की वैकेंसी जो है 4500 पदों पर निकाली गई है 12वीं पास कैंडिडेट्स के लिए। तो आइए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो जैसे कि आप सबको पता है, ये जो है इसका ऑफिशियली वेबसाइट है जहां से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, ssc.nic.in। और इस वेबसाइट पर आने के बाद से आपको देखिए नीचे में एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे देखिए न्यू यूजर रजिस्टर now का, ठीक है, आप इस पर क्लिक करेंगे। और मैं बता दूं, अगर आपके पास ऑलरेडी यूजर आईडी पासवर्ड है तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं, लॉगिन करके आप अप्लाई कर सकते हैं। मैंने जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइमलाइन दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस मैं बताऊंगा। अगर आपको ये वाला रजिस्ट्रेशन प्रोसेस नहीं जानना है तो आप वीडियो को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए देखिए फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पे खुल रहा है, पहले ये काम नहीं कर रहा था लेकिन अब इजीली काम कर रहा है। आप सबको बता दूँ ये जो है लिंक अभी कुछ ही देर में एक्टिवेट हुआ है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, ये पूछ रहा है कि क्या आपके पास आधार कार्ड अगर है तो यस करिए, नहीं है तो नो करेंगे। और यहाँ पे आपको जो एक आईडी टाइप चूज करना है। अगर मान लीजिए आप यहाँ पे नो करते हैं उस केस में, अगर आधार है तो आप यस कर देंगे तो देखिए आईडी टाइप डिसेबल हो गया, ये डिसेबल हो गया। तो आधार नंबर लिख देंगे, दोबारा से आधार नंबर लिख देंगे। यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम लिखना है, जिस तरह से मैट्रिक के स्पेलिंग पे है उसकी वजह से दोबारा से लिखना है, सब चीज़ दोबारा से लिखना है। ये पूछ रहा है कि आपने कभी अपना नाम चेंज करवाया हुआ है, अगर करवाए थे तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। तो ये नो ही रखिएगा आप सभी लोग। उसके बाद यहाँ पे फादर नेम लिखना है, यहाँ मदर्स नेम लिखना है, और वेरीफाई जहाँ लिखना है ना, समझिए दो बार लिखना है उस चीज़ को। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ चूज करनी है, दोबारा से डेट ऑफ बर्थ को चूज करनी है। यहाँ पे आपको जो है मैट्रिक के 10वीं की जानकारी भरनी है, 6 नंबर में ये 10वीं की जानकारी मांगी जा रही है। तो 10वीं का जानकारी का यहाँ पे देखिए सब चीज़ मांगा जा रहा है, 5 डिटेल्स मांगा जा रहा है 10वीं की, जैसे 10वीं का बोर्ड का नाम, 10वीं का रोल नंबर, 10वीं का जो है पासिंग ईयर, ये चीज़ आपको यहाँ पे देखिए भरना है। और यहाँ पे 10वीं का पासिंग ईयर भी आप यहाँ पे बता देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है जेंडर बताना है कि आपका जेंडर क्या है, मेल है कि फीमेल है। इसके बाद यहाँ पे आपका जो एजुकेशन लेवल, आप मैक्सिमम कहाँ तक पढ़ाई किए हुए हैं, ये यहाँ पे आपको चूज करना है कि 12वीं तक पढ़े हैं, 12वीं से भी ऊपर पढ़े हैं या डिप्लोमा किए हैं, जो भी किए हैं। अगर आप इस पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं और डिप्लोमा भी आपने किया हुआ तो भी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे अपना जो हाईएस्ट लेवल क्वालिफिकेशन चूज करेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे यहाँ पे, फिर ईमेल आईडी लिखेंगे यहाँ पे। यहाँ पे आपको राज्य बताना है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, अपना राज्य चूज करेंगे। और यहाँ पे आपको सेव करनी है। जैसे सभी जानकारी को लिख के सबमिट करेंगे, यहाँ पे आपका जो है इस तरह से कंफर्म करना है कि आपका मेल आईडी मोबाइल नंबर सही है कि नहीं है, आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे। और जो भी आप जानकारी लिखेंगे फ्रेंड्स, आपको जो है कैपिटल लेटर में जो है फॉर्म को भरना होता है। कंफर्म जैसे आप करेंगे, यहाँ पे देखिए आपसे बोला जा रहा है कि आपकी बेसिक जानकारी जो है सेव हो चुका है और रजिस्ट्रेशन भी आपका हो चुका है।
आपको जो वेरिफिकेशन करना है, ठीक है ना, 14 दिन के अंदर, तो कैसे वेरिफिकेशन होता है। और आपको देखिए एक मेल भी चला गया होगा, उस मेल में ना होगा क्या है कि एक जो है रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर आप नोट कर लेंगे, और एक पासवर्ड भी होगा, टेम्पोररी पासवर्ड होगा, ठीक है ना। तो ये आप दोनों नोट कर लेंगे। आपको मेल चेक करना है, मोबाइल चेक करना है, दोनों पे चला गया होगा। चलिए हम इसे क्लोज करते हैं। क्लोज करते हैं, देखिए इस तरह से जो है यहाँ पे भी आपको रजिस्ट्रेशन शो हो जाता है, आप इसे नोट कर लेंगे। और अब आपको क्या करना है, मेल को चेक करना है, उस पर रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड मिला होगा। यहाँ ओके करते हैं। ओके करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अगले स्टेप में आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे लॉगिन करना है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल गया है, पासवर्ड आपको मेल पे मिल गया होगा, ये दोनों लिखेंगे, ये इस कैप्चा कोड को यहाँ पे भरेंगे और यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे, यहाँ पे अब आपको क्या होगा, पासवर्ड चेंज करना होगा। तो देखिए पासवर्ड आपको चेंज करना है। ओल्ड पासवर्ड का मतलब क्या है कि जो आपको मेल पे पासवर्ड मिला है, जिसके थ्रू अभी आपने लॉगिन किया, वो पासवर्ड 4 अंकों का होता है, मेल पे जो आता है वो आप यहाँ लिख देंगे। एक नया पासवर्ड आप बनाएंगे, पासवर्ड आप कुछ भी बना सकते हैं, 8 कैरेक्टर कम से कम होनी चाहिए। तो पासवर्ड में जो है अल्फा न्यूमेरिक ये सब यूज करना है, @ वगैरह यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल को तो बताऊं तो पासवर्ड मान लीजिए आपका नाम सपोज राजू है, तो RAJU@123 ऐसे करके पासवर्ड आप जो है इस न्यू पासवर्ड में बना सकते हैं। मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको बता रहा हूँ। तो मैंने ऑलरेडी पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी लिख दिया है ताकि समय न बर्बाद हो आपका। फिर यहाँ पे सबमिट करेंगे। जैसे सबमिट करेंगे यहाँ पे देखिए पासवर्ड जो है आपका चेंज हो जाता है। यहाँ पे देखिए चेंज हो गया। अब आपको क्या करना है, क्लोज कर देना है। अब जब भी आपको लॉगिन करना होगा ना, नया जो आपने पासवर्ड बनाया उसके बेस पे लॉगिन करना होगा। तो अब क्या करेंगे, अब नया वाला जो है पासवर्ड के साथ लॉगिन करेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर वही रहेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर ही आपका यूजर नेम होता है, और उसके बाद से कैप्चा कोड भर के लॉगिन करेंगे। तो चलिए आप करते हैं लॉगिन। जैसे आप लॉगिन करेंगे फ्रेंड्स, आप यहाँ पे लॉगिन हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है जानकारी खुल के आती है, जो आपने रजिस्ट्रेशन करते हुए जानकारी दिया था वो सारा जानकारी यहाँ पे शो होता है। आपको वेरीफाई करते हुए नीचे आना है और यहाँ नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद से फिर से किस कैटेगरी से आते हैं, तो आपका जो भी कैटेगरी है अपना कैटेगरी को यहाँ पे चॉइस करेंगे इस तरह से 2 बार। फिर आपको नेशनलिटी यहाँ पे बतानी है, आप कौन से नेशनलिटी से आते हैं, इंडियन। इसके बाद से यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, बॉडी में क्या पहचान है, तिल का निशान, कटा का निशान जो भी है। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है विकलांग है तो यस करेंगे, नहीं विकलांग है तो आप यहाँ पे नो को रहने देंगे ऐसे ही। इसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका जो एड्रेस क्या है, तो जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है 15, यहाँ पे देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे राज्य, यहाँ पिन कोड, अच्छे से अपना एड्रेस को फिल करेंगे। ये पूछ रहा है कि क्या आपका जो है प्रेजेंट एड्रेस भी सेम सेम है परमानेंट की तरह, तो आप यहाँ पे यस करेंगे तो सेम सेम हो जाता है, नहीं है तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। तो ये जो है मैनुअली आपको टाइप करना होगा कि आपका जो है परमानेंट एड्रेस क्या है, ठीक है। तो प्रेजेंट एड्रेस परमानेंट एड्रेस अच्छे से फिल कर लेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपका प्रेजेंट एड्रेस में विलेज, पोस्ट, थाना जो भी है वो अच्छे से भर देंगे। और अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस भी परमानेंट की तरह है तो आप यहाँ पे सेम यहाँ पे यस कर देंगे, कॉपी हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे पिन कोड भी अच्छे से लिखना होता है। फिर यहाँ पे आपको सेव करके नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ चलिए करते हैं नेक्स्ट। जैसे सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आपसे डिक्लेरेशन कराया जाएगा। आप यहाँ पे I agree वाले बटन पे क्लिक कर देंगे और अगर आपको ड्राफ्ट निकाल के देखना है कि आपने जो भी जानकारी दिया सब चीज़ सही है तो आप निकाल के एक बार चेक कर लीजिएगा और पीछे जाके आप कुछ भी गलती है तो मॉडिफाई कर लीजिएगा, नहीं गलती है तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिट कर देंगे। चलिए आप करते हैं फाइनल सबमिट। फाइनल सबमिट करते ही अगेन आपके जो है मोबाइल और ईमेल पर OTP जाता है। दोनों में से कोई भी OTP आप यहाँ पे लिख देंगे, या तो ईमेल वाला लिख दीजिए या मोबाइल वाला लिख दीजिए। फिर इस कैप्चा कोड को भर के आपको सबमिट करना है। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, आप यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली अब आपका जो है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे देखिए आपका कंप्लीट हो चुका है। ये था रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। और मैंने आपको बताया ना, लॉगिन आप करना चाहते हैं तो डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं अगर आप ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं SSC के पोर्टल पे तो। और जैसे आप लॉगिन करेंगे ना तो यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आता है, मॉडिफाई भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने क्वालिफिकेशन एक्स्ट्रा कर लिया है या आपका और भी कोई जो है चेंजेस करने हैं, सुधार करने हैं, तो आप सुधार कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन वाले जो भी पहले से हैं वो लॉगिन करके मॉडिफाई कर सकते हैं। चलिए यहाँ करते हैं ओके। ओके करने के बाद से यहाँ पे एरर आ रहा है, मैं दोबारा से रिलोड कर लेता हूँ या मैं बैक जाके दोबारा से क्या करता हूँ, लॉगिन करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एरर आ रहा था, मैंने दोबारा से जो वेबसाइट पे विजिट किया, लॉग आउट करके लॉगिन किया, यहाँ पे इजीली हो गया। आपके साथ भी हो सकता है कि कहीं एरर आ सके। अब यहाँ पे आपको देखिए इस तरह से जो है खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखिए जो वैकेंसी चल रही है वहाँ पे दिखा रहा है 10+2 लेवल एग्जामिनेशन। अब यहाँ पे आपको देखिए इंपॉर्टेंट डेट भी दिखाया गया है कि 4 जनवरी 2023 तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यहाँ आपको अप्लाई बटन मिलता है, अप्लाई वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह से जो है आपको देखना है सभी जानकारी को। फिर आपको नीचे आना है, 15 नंबर पे डायरेक्टली आपको आ जाना है। प्रीफ्रेंस देना है आपको कि आप अपना एग्जाम सेंटर कहाँ रखना चाहते हैं। तो आप इंडिया के किसी भी जगह आप अपना एग्जाम सेंटर रख सकते हैं, जहां आपको नियरेस्ट लगे अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है मीडियम ऑफ टाइपिंग टेस्ट, आप जो टाइपिंग देंगे वो आपका मीडियम क्या रहेगा, क्योंकि आप सबको पता है लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी है, तो इसमें टाइपिंग टेस्ट आपको मैंडेटरी है, या तो हिंदी में दीजिए या तो इंग्लिश में दीजिए। तो वही आपका टाइपिंग टेस्ट का मीडियम पूछ रहा है, इंग्लिश में दीजिएगा कि हिंदी में दीजिएगा, जो यहाँ पे चूज करेगा उसी का टेस्ट लिया जाएगा आपको स्किल टेस्ट में। अब यहाँ पूछ रहा है क्या आप 12वीं क्लास साइंस स्ट्रीम से पढ़े हुए हैं जिसमें आपका मैथ विषय है, अगर आप इस तरह के कैंडिडेट्स हैं तो आप यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो सिंपल आपको नो कर देना, बस यस नो में आपको जवाब दे देनी है। ये पूछ रहा है आप एक्स सर्विसमैन है एयरफोर्स में, आर्म फोर्स में, आर्मी नेवी एयरफोर्स में, किसी में भी पहले से एक्स सर्विसमैन तो यस करें वरना नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आनी है, यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि क्या आप एज में छूट लेना चाहते हैं। ये सब ऊपर वाला डिसेबल था इसलिए मैंने स्किप कर दिया। 20.1 में आएंगे, क्या आप जो है एज में छूट लेना चाहते हैं। अगर मान लीजिए जैसे कि आप सबको पता है एज जो है 18 से 27 वर्ष बोली गई है, और आप SC ST से आते हैं, सपोज SC ST से, और आपको उम्र में छूट चाहिए तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। आपकी उम्र 27 से ज़्यादा हो चुकी है तो आप जैसे यस करेंगे ना तो यहाँ पे आपको देखिए एज छूट करने के लिए आपको यहाँ पे आपका कैटेगरी आ जाएगा। नहीं आप मतलब छूट चाहिए, आप 18-27 के बीच में हैं तो आप इजीली यहाँ पे जो है नो कर देंगे, वैसे ही रहने देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन बताना है कि आप मैक्सिमम कहाँ तक पढ़ाई किए हुए हैं, चूज करेंगे। इसमें से आपका देखिए कोर्स शो हो रहा है, काफ़ी सारे कोर्स हो रहे हैं, तो आप अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन चूज कर लेंगे, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बताएंगे। इसके बाद से यहाँ पे फिर से आपको जो है detail of qualifying educational qualification, मतलब जो वैकेंसी निकाली गई है जिस क्वालिफिकेशन बेस पे, उसको यहाँ पे चूज करना है। तो यहाँ पे आपको देखिए दो ही ऑप्शन आएंगे, एक 12वीं पास, एक आएगा इक्विवेलेंट टू 12th standard. तो अगर कोई डिप्लोमा बेस पे फॉर्म को भर रहा है तो ये वाला ऑप्शन चूज करेगा, अगर कोई 12वीं बेस पे फॉर्म को भर रहा है तो ये वाला ऑप्शन चूज करेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आप जो 12वीं भरे हैं, ये जानकारी 22 नंबर, उसका स्टेटस क्या है, पास है कि अपीयरिंग है, आप चूज करेंगे। फिर पासिंग ईयर बताएंगे कब आपने 12वीं क्लास क्वालिफाई किया, इसकी जानकारी यहाँ पे आपको देखिए ऑप्शंस आएंगे, कैलेंडर, इसमें से आप चूज कर लेंगे कब आपने पास करे हैं। इसके बाद से जो है बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, यहाँ पे सॉरी स्टेट बोला गया, स्टेट मतलब कहाँ से आपने पास करा है उस बोर्ड से, जहाँ से भी आपने 12वीं पास करे हैं उसका बोर्ड कहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिए सभी राज्य का नाम शो होता है, आप जो है जहाँ से भी आपने 12वीं पढ़ाई किया है वो आप चूज कर लेंगे जिस भी बोर्ड से। अब यहाँ पे बोर्ड का नाम आएगा तो आप अपना बोर्ड का नाम जो है चूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सभी बोर्ड का नाम आ रहा है। देखिए यहाँ पे बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड है, संस्कृत शिक्षा बोर्ड है, ओपन स्कूलिंग का भी है, यहाँ पे मदरसा का भी आ रहा है। इसके अलावा यहाँ पे इंटरमीडिएट काउंसिल पटना का भी आ रहा है, अदर का भी ऑप्शन है। मान लीजिए आप बिहार से हैं और आपने CBSE करा हुआ है तो CBSE तो यहाँ पे आ नहीं रहा, तो अदर का ऑप्शन है, अदर आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। यहाँ पे रोल नंबर आपको भरना है, 12वीं क्लास का रोल नंबर क्या है। यहाँ पे आपको परसेंटेज बताना है कि 12वीं का परसेंटेज आपका क्या है। CGPA है तो CGPA जरूर भरेंगे, नहीं है तो परसेंटेज में भरेंगे। इसके वजह से पूछ रहा है क्या आप अपना जो है जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए अवेल करना चाहते हैं, इन्फॉर्मेशन को, पर्सनल इन्फॉर्मेशन को देना चाहते हैं, तो आप देना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं देना चाहते नो कर सकते हैं। इसमें सब कोई भी यस नो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना फोटोग्राफ को अपलोड करनी है। फोटोग्राफ जो है 20 से 50 KB के बीच होनी चाहिए और बोला गया कि 6 सितंबर 2022 के बाद का खींचा होना फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। सिंपल जो फोटोग्राफ होता है ना, इस तरह वाला हाफ पासपोर्ट साइज, वही अपलोड करेंगे, बिना डेट वाला, डेट मेंशन ही नहीं करना आपको। सिग्नेचर यहाँ पे आपको जो चूज करके अपलोड करनी है 10 से 20 KB के बीच, सिंपल चूज करेंगे, यहाँ पे आपका फोटो शो हो जाता है। सिग्नेचर चूज करेंगे जैसे ही शो हो जाएगा। फाइल साइज सही से रखिएगा, इजीली आपका अपलोड हो जाता है। इसके बाद से पूछ रहा है कि क्या आपने जो है फोटोग्राफ अपना इतना के बाद ही खिंचवाया है, आपको यहाँ पे यस कर देना है।
नो बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है, आपको यस ही करना है। यहाँ पे आपको एग्री करना है। इस कैप्चा कोड को यहाँ भरेंगे जैसे जैसे लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे आपको प्रीव्यू करना है।
जैसे फॉर्म को सबमिट करेंगे यहाँ पे आपको देखिए प्रीव्यू देखने को मिलता है। आप एक बार से सभी जानकारी को वेरीफाई कर लेंगे, नीचे आके यहाँ पे देख लेंगे ये सभी जानकारी वेरीफाइड होना चाहिए और सब चीज़ सही होना चाहिए। सभी सही है तो आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। अगर कुछ भी गलती लग रहा है तो आप यहाँ पे मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मॉडिफाई करेंगे। चलिए यहाँ करते हैं सबमिट। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाता है। देखिए यहाँ पे लिख रहा है कि एप्लीकेशन फॉर्म is received, मतलब आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है ssc को रिसीव हो चुका है। अब ssc वाला जो है वेरीफाई करेगा आपका आवेदन, फिर आपका जो है Admit Card स्टेटस वगैरह आएगा। तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना है। कंटेंट्स not verified, ये जो है ssc का काम है कंटेंट्स वेरीफाई करना। आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी रख लेनी है, यहाँ ओके कर देंगे। अगर आप जनरल ओबीसी से आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है यस करने का ऑप्शन आता है बीच में कि आप पेमेंट प्रोसेस करना चाहते हैं, यस कर देंगे। यस करने के बाद आपको मिल जाएगा पेमेंट गेटवे पे, एप्लीकेशन फी जमा करेंगे 100 रुपीज़ का, फिर आपको जो है यहाँ पे फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे आपको SC ST से अगर आप आएंगे, फीमेल कोई भी कैंडिडेट्स हैं तो उनको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना है। समझ में आ गया? उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए DS helping forever. यहाँ पे अगर आप मान लीजिए पेमेंट जो है करते हैं फंस जाता है तो यहाँ पे आपको डबल वेरिफिकेशन का भी ऑप्शन मिलता है, पेमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं, एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके एप्लीकेशन स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं, पेमेंट स्टेटस को भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो आप एक बार जरूर एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको देखिए ऑप्शंस आते हैं कि आपका एप्लीकेशन रिसीव्ड हो जाना चाहिए। अगर ये वाला सही है, एप्लीकेशन रिसीव्ड दिखा रहा है, तो आपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है, अब आपको कुछ नहीं करना है। दोबारा प्रिंट करना चाहते हैं, आप लॉग आउट हो गए हैं तो लॉग इन करके उसी यूजर आईडी पासवर्ड से यहाँ से आप प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी इसका रख लेंगे अपने पास। Thank you for watching friends, जय हिंद।